एज रिलैक्सेशन केवल दो साल की मिली है और वो मिली दस नवंबर को थी, आज दस दिसंबर है, पूरा एक महीना हो चुका है, एनिवर्सरी है और आज एनिवर्सरी के दिन उम्मीद और तवक्का ये है कि एनिवर्सरी वाली डेट पर जो है आज जो है वो रूल्स अमेंड हो गए होंगे और अमेंडेड रूल्स जो है एसएसआरबी को भेज दिए जाएंगे। कछुए की चाल पर चलने वाली जम्मू कश्मीर की सरकार, आज ऐसा लग रहा है कि सब इंस्पेक्टर की रिक्रूटमेंट के जो एस्पिरेंट्स हैं, उन्होंने जो दो साल का, उन्हें जो दो साल का age relaxation lieutenant governor Manoj Sinha ने दिया है, आज ऐसा लगता है कि होम डिपार्टमेंट रूल्स को अमेंड करके अमेंडेड रूल्स को पब्लिक करेगी और अमेंडेड रूल्स की रूल्स को एसएसआरबी को भेज देगी ताकि एसएसआरबी अपने पोर्टल पर दो साल का एज रिलैक्सेशन उन बच्चों को दे दे जो बच्चे पिछले चार महीने से लगातार धरना प्रदर्शन पांच साल की एज रिलैक्सेशन के लिए कर रहे थे। बच्चों का सवाल यह है कि हमने तो मांगी पांच साल की एज रिलैक्सेशन थी, हमें जो दो साल की एज रिलैक्सेशन दी गई है इसके पीछे अर्थमेटिक क्या है, इसके पीछे सोच क्या है, ये बच्चे पूछ रहे हैं। लेकिन हमारी जानकारी के मुताबिक होम डिपार्टमेंट ने रूल्स को अमेंड कर लिया है और जो अलग अलग डिपार्टमेंट से कुछ कंकरेंसेस मिलनी थी या कुछ क्लैरिफिकेशंस की जो ज़रूरत थी वो क्लैरिफिकेशंस भी हो चुकी हैं और उन क्लैरिफिकेशंस के बाद अब ऐसा लगता है कि शायद आज, चूंकि आज 10 दिसंबर 2021 है, आज के दिन जो सब इंस्पेक्टर की रिक्रूटमेंट के लिए एसएसआरबी की वेबसाइट के ऊपर फॉर्म फिलअप किए जा रहे थे, आज उनकी लास्ट डेट थी, लेकिन एसएसआरबी ने भी एक दिन पहले उस लास्ट डेट को एक्सटेंड किया, बच्चों को आठ दिन और दे दिए। अब बच्चे 18 दिसंबर 2021 तक फॉर्म भर सकते हैं। और होम डिपार्टमेंट से भी जो सूत्र हमारे हैं वो ये कह रहे हैं, वहां से जानकारी यही आ रही है कि रूल्स को अमेंड कर दिया गया है और शायद आज कन्वे कर दिया जाएगा एसएसआरबी को कि अमेंडेड रूल्स ये हैं और इन अमेंडेड रूल्स के तहत अब बच्चे जो हैं 28 से 30 वर्ष तक, 30 वर्ष तक की आयु के तमाम वो एस्पिरेंट्स जो कल तक एलिजिबल नहीं थे वो एलिजिबल हो जाएंगे, वो और, और वो इस इम्तिहान में पार्टिसिपेट करेंगे। लेकिन बच्चे ये सवाल पूछते हैं कि हमने पाँच साल का एज रिलैक्सेशन मांगा था और हमें मिला दो साल का एज रिलैक्सेशन, और वो दो साल का भी एज रिलैक्सेशन 10 नवंबर 2021 को लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने अनाउंस किया और 10 दिसंबर 2021 को हमें वो एज रिलैक्सेशन मिलने जा रहा है। हो सकता है 11 को मिल जाए, लेकिन आज या कल में ही होगा। जानकारी जो है उसके मुताबिक आज हो जाना चाहिए, अगर आज नहीं हुआ तो कल या परसों, इन्हीं एक दो दिनों में एज रिलैक्सेशन की एज रिलैक्सेशन जो है का बेनिफिट जो है बच्चों को मिलने जा रहा है। बच्चे ये कह रहे हैं कि भाई एक महीना दो साल की एज रिलैक्सेशन में लग गया और उसी तारीख को, उसी डेट को एज रिलैक्सेशन दी जा रही है जिस तारीख को एसएसआरबी की नोटिफिकेशन के मुताबिक फॉर्म भरने की जो लास्ट डेट थी। आखिरकार ये क्यों, ये सवाल बच्चे पूछ रहे हैं। और दूसरा बच्चे ये पूछ रहे हैं कि एक महीना क्यों लिया होम डिपार्टमेंट ने इस एज रिलैक्सेशन के लिए रूल्स को अमेंड करने के लिए? जब 800 से 1200 पोस्टें कर दी गई और वो 800 से 1200 पोस्टों के लिए एडवर्टीजमेंट फौरन अमेंड हुई, तो रूल्स के अंदर अमेंडमेंट करने में एक महीने का वक्त क्यों लगा? वहां से बच्चे का अंदाजा लगा रहे हैं कि अगर इस मामूली सी एडिटिंग को, इस मामूली सी रूल्स की अमेंडमेंट को एक महीना लग गया, तो सोचिए अगर कानून बनाना पड़े नया तो जम्मू कश्मीर में कितना वक्त एक कानून को बनाने में लगेगा। अब चार महीने की अनथक मेहनत के बाद बच्चे सड़कों के ऊपर आए, धरने दिए, प्रदर्शन किया, भारतीय जनता पार्टी के नेताओं से भी मिलने गए, बीजेपी के नेता देवेंद्र सिंह राणा से मुलाकात की, बीजेपी के यूटी अध्यक्ष रविंदर रैना से मुलाकात की, बीजेपी के जनरल सेक्रेटरी विबोध गुप्ता से मुलाकात की। इन सभी लोगों से मुलाकात की, अपनी गुहार लगाई, अपनी फरियाद सुनाई, इन्हें इन्हें मेमोरेंडम थमाए और इनसे ये गुजारिश की कि आप चूंकि सरकार के पास जाते हैं, आप लेफ्टिनेंट गवर्नर से मुलाकात करते हैं, तो जाकर हमारी भी ये गुजारिश कर दीजिए, हमारा ये मेमोरेंडम उन्हें पकड़ाइए और उन्हें कहिए कि हमें पाँच साल की एज रिलैक्सेशन दे दी जाए, ताकि हम वो तमाम लोग जिन्हें एक ही अपॉर्चुनिटी पुलिस में Sub-Inspector की रिक्रूटमेंट के इम्तिहान में बैठने के लिए मिली है, उन्हें कम से कम दो अपॉर्चुनिटीज मिल जाएं। मेमोरेंडम लेकर भी ये नेता गए और इन्होंने ये मेमोरेंडम लेफ्टिनेंट गवर्नर को थमाया, लेकिन लेफ्टिनेंट गवर्नर के दफ्तर ने किया क्या, उन्होंने दो साल की एज रिलैक्सेशन दी। अगर सूत्रों की मानी जाए तो कहा यह जा रहा है कि जम्मू कश्मीर पुलिस से पूछा गया था कि क्या पांच साल की एज रिलैक्सेशन देना ठीक होगा, तो उन्होंने कहा कि नहीं, पांच साल की एज रिलैक्सेशन देना ठीक नहीं होगा। तीस साल से ज्यादा आयु के अगर हम Sub-Inspector भर्ती करना शुरू करेंगे तो हमारे लिए मुश्किल हो जाएगी। अब क्या मुश्किल होगी हमें नहीं पता, लेकिन जो सूत्र हमारे वो यही बता रहे हैं कि उन्होंने माना नहीं। होम डिपार्टमेंट ने भी इस बात पर मोहर, इस होम डिपार्टमेंट ने भी ये बात मानी नहीं। नतीजा ये निकला कि एज रिलैक्सेशन केवल दो साल की मिली है और वो मिली दस नवंबर को थी, आज दस दिसंबर है, पूरा एक महीना हो चुका है, एनिवर्सरी है। और आज एनिवर्सरी के दिन उम्मीद और तवक्का ये है कि एनिवर्सरी वाली डेट पर जो है आज जो है वो रूल्स अमेंड हो गए होंगे और अमेंडेड रूल्स जो है एसएसआरबी को भेज दिए जाएंगे और एसएसआरबी अपने पोर्टल पर 28 से 30 वर्ष के बच्चों को फॉर्म भरने की इजाजत दे देगा।